हेलो दोस्तों, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने चैनल science fighter classes में। देखिए दोस्तों, आज हम आपके लिए लेके आए हैं हमारा राजस्थान कक्षा सात की बुक में से इम्पोर्टेंट प्रश्न जो आपके REET मेंस के एग्जाम के लिए काफ़ी इम्पोर्टेंट रहने वाले हैं। तो चलिए दोस्तों, बिना देर किए स्टार्ट करते हैं। आज का पहला क्वेश्चन आपके सामने, निम्न में से संविधान सभा के सदस्य के रूप में मूल संविधान पर हस्ताक्षर करने वाले प्रथम राजस्थानी कौन थे? ऑप्शन आपके सामने है जयनारायण व्यास, रामचंद्र उपाध्याय, बलवंत सिंह मेहता और जसवंत सिंह। तो इस प्रश्न का राइट आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? बलवंत सिंह मेहता। इसके अलावा एक चीज़ और आप नोट कर सकते हैं यहाँ पे, उन्नीस सौ तिरालीस में बलवंत सिंह ने मेहता ने वनवासी छात्रावास की स्थापना की। किसकी स्थापना की दोस्तों? वनवासी छात्रावास। और ये स्थापना कहाँ पे की गई? उदयपुर में। कहाँ पे की गई दोस्तों? उदयपुर में। चलिए दोस्तों, बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन आपके सामने ये रहा। अगला क्वेश्चन आपको क्या पूछा गया है देखिए, निम्न में से कौन वृहद राजस्थान के प्रधानमंत्री और उन्नीस सौ तिरसठ में राजस्थान खादी ग्रामोद्योग बोर्ड के अध्यक्ष रहे? ये आपको पूछा गया है। ऑप्शन आपको दिए गए हैं मुकुट बिहारी, माणिक्यलाल वर्मा, इसके अलावा भूपाल सिंह, गोकुललाल आसवा। तो इस प्रश्न का जो राइट आंसर है दोस्तों वो क्या हो जाएगा? माणिक्यलाल वर्मा। चलिए दोस्तों, यहाँ पे एक चीज़ और आप नोट कर सकते हैं, माणिक्यलाल वर्मा का यहाँ पे एक गीत बहुत ही प्रसिद्ध रहा है जिसका नाम है पंछीड़ा। पंछीड़ा गीत का जो संबंध है वो किससे है? माणिक्यलाल वर्मा से। इसके अलावा एक चीज़ और आप यहाँ पे नोट कर सकते हैं, इसके अलावा उन्नीस सौ इकतालीस में, उन्नीस सौ इकतालीस में मेवाड़ प्रजामंडल के पहले अधिवेशन की अध्यक्षता की गई किसके द्वारा? माणिक्यलाल वर्मा के द्वारा। उन्नीस सौ इकतालीस में माणिक्यलाल वर्मा के द्वारा मेवाड़ प्रजामंडल के पहले अधिवेशन की अध्यक्षता की गई थी। चलिए दोस्तों, बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन आपके सामने दिया गया है, निम्न में से जीवन कुटीर संस्था का संबंध किससे है? बहुत ही शानदार प्रश्न आपको यहाँ पे पूछा गया है, जीवन कुटीर संस्था। तो देखिए दोस्तों, ऑप्शन आपको क्या दिए हैं, भोगीलाल पांड्या, करणी सिंह, हीरालाल शास्त्री और इनमें से कोई नहीं। तो इस प्रश्न का जो राइट आंसर है दोस्तों वो क्या हो जाएगा? हीरालाल शास्त्री। जीवन कुटीर संस्था का संबंध किससे है? हीरालाल शास्त्री से। इसके अलावा वनस्थली विद्यापीठ, वनस्थली विद्यापीठ जो वर्तमान में कहाँ पे स्थित है?
निवाई टोंक में स्थित है। इसकी स्थापना भी किसके द्वारा की गई? हीरालाल शास्त्री के द्वारा। चलिए दोस्तों बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन आपके सामने ये रहा, बहुत ही शानदार प्रश्न आपको यहाँ पे पूछा गया है। निम्न में से किसके द्वारा भील जनजाति के लिए राजस्थान एवं मध्य प्रदेश के लोगों के लिए जल, जंगल और जमीन आंदोलन चलाया गया? बहुत ही शानदार प्रश्न आपको यहाँ पे दिया गया है। जल, जंगल और जमीन आंदोलन जो है वो किसके द्वारा चलाया गया? ऑप्शन आपके सामने है मामा बालेश्वर दयाल, मोतीलाल तेजावत, गोविंद गुरु और विजय सिंह पथिक। तो इस प्रश्न का राइट आंसर क्या होगा दोस्तों? मामा बालेश्वर दयाल। इसके अलावा गोविंद गुरु ने किसकी स्थापना की थी? संप सभा। किसकी स्थापना की थी? संप सभा की स्थापना किसके द्वारा की गई थी? गोविंद गुरु के द्वारा की गई थी। जहां पे देखिए दोस्तों, संप का जो मतलब है वो क्या है? प्रेम और बंधुत्व है। संप का मतलब क्या है? प्रेम और बंधुत्व है। चलिए दोस्तों बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन आपको दिया है, बहुत ही शानदार प्रश्न यहाँ पे पूछा गया है। प्रजामंडल व उनकी स्थापना के बारे में निम्न में से कौन सा कथन असत्य है? आपको यहाँ पे असत्य कथन बताना है। देखिए मारवाड़ प्रजामंडल की स्थापना जयनारायण व्यास बिल्कुल सही है। मारवाड़ प्रजामंडल की स्थापना किसके द्वारा की गई? जयनारायण व्यास के द्वारा। मेवाड़ प्रजामंडल की स्थापना बलवंत सिंह मेहता के द्वारा, अभी हमने डिस्कस किया। बीकानेर प्रजामंडल मघाराम वैद्य के द्वारा। यहाँ पे आपका जो असत्य कथन होगा वो कौन सा होगा दोस्तों? जयपुर प्रजामंडल। तो जयपुर प्रजामंडल की स्थापना किसके द्वारा की गई? जमनालाल बजाज। किसके द्वारा की गई दोस्तों? जमनालाल बजाज। किसके द्वारा की गई? जमनालाल बजाज के द्वारा। इसके अलावा एक और था यहाँ पे जिसका नाम था कपूरचंद पाटनी। तो जमनालाल बजाज और कपूरचंद पाटनी के द्वारा जयपुर प्रजामंडल की स्थापना की गई। और नैनू राम ने किस प्रजामंडल की स्थापना की? हाड़ौती प्रजामंडल की जो स्थापना है वो किसके द्वारा की गई, की जाती है? नैनू राम शर्मा के द्वारा। चलिए दोस्तों बढ़ते हैं आज के नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने ये रहा और बहुत ही शानदार प्रश्न यहाँ पे आपको पूछा गया है आंदोलन से रिलेटेड। बरड़ वह स्थान जहाँ पुलिस ने एकत्रित किसानों पर गोली चला दी, जिससे घटना स्थल पर नानक जी भील की क्या हो गई, मृत्यु हो गई। तो इस इस घटना का जो संबंध है वो किससे है? बेंगू किसान आंदोलन, नीमूचाना किसान आंदोलन। नीमूचाना कहाँ पे है? अलवर में। कहाँ पे है? अलवर में। बूंदी किसान आंदोलन और सीकर किसान आंदोलन। तो इस आंदोलन का जो, सॉरी, इस घटना का जो संबंध है वो किससे है? बूंदी किसान आंदोलन, जिसको बरड़ किसान आंदोलन भी कहा जाता है, जहाँ पे इस घटना में नानक जी भील क्या हो गए? शहीद हो गए। चलिए दोस्तों बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। आज का नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने ये रहा। बहुत ही शानदार प्रश्न आपको यहाँ पे दिया गया है। देखिए क्या कहा गया क्वेश्चन में, मेवाड़ के किस शासक के बारे में कहा जाता है कि उनके व्यक्तित्व में कटार, कलम और कला की त्रिवेणी थी? बहुत ही शानदार प्रश्न आपको यहाँ पे दिया गया है। किस शासक के बारे में ये कहा गया जो मेवाड़ से संबंधित है कि उनके व्यक्तित्व में कटार, कलम और कला की त्रिवेणी थी? ऑप्शन आपके सामने है दोस्तों, महाराणा कुंभा, महाराणा सांगा, उदय सिंह और महाराणा प्रताप। तो यहाँ पे इस प्रश्न का राइट आंसर क्या होगा दोस्तों? महाराणा कुंभा। इसके अलावा महाराणा सांगा को क्या कहा जाता है? सैनिकों का भग्नावेश। क्या कहा जाता है? सैनिकों का भग्नावेश कहा जाता है महाराणा सांगा को। चलिए दोस्तों बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर आठ आपके सामने ये रहा। मारवाड़ के किस शासक को फारसी इतिहासकारों के द्वारा हसमत वाला राजा कहा गया है? देखिए दोस्तों, हसमत वाला का मतलब क्या होता है? ताकतवर। क्या होता है? ताकतवर। हसमत का मतलब क्या होता है? ताकतवर। तो मारवाड़ का ऐसा कौन सा शासक है जिसके बारे में फारसी इतिहासकारों ने उसको हसमत वाला राजा कहा है? ऑप्शन आपके सामने है जसवंत सिंह। ऑप्शन आपको दिए हैं दोस्तों जसवंत सिंह, मालदेव, मोटा राजा उदय सिंह और राजा मान सिंह। तो इस प्रश्न का राइट आंसर क्या हो जाएगा? मालदेव। क्या हो जाएगा? मालदेव। इसके दो सेनापति भी बहुत प्रसिद्ध हैं, जैता और कूपा। जैता और कूपा, जो शेरशाह सूरी के साथ युद्ध करते हुए पंद्रह ईस्वी में क्या हो गए? मारे गए। चलिए दोस्तों बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन आपको दिया है आपके सामने ये रहा अगला क्वेश्चन। निम्न में से क्या कहा गया आपको? निम्न में से कौन सी सवाई जयसिंह द्वारा ज्योतिष अध्ययन के लिए जंतर मंतर नाम से बनाई गई वेधशालाओं से संबंधित नहीं है? तो यहाँ पे सवाई जयसिंह द्वारा पांच वेधशालाएं बनाई गई थी, जो थी आपकी जयपुर, दिल्ली, मथुरा, उज्जैन और बनारस। तो यहाँ पे दिल्ली बिल्कुल राइट है, मथुरा, उज्जैन बिल्कुल राइट है यहाँ पे। तो आपका जो इस क्वेश्चन का आंसर है वो क्या हो जाएगा? कोलकाता। कहाँ पे नहीं बनाई थी? कोलकाता में। कहाँ पे बनाई थी? देखिए सवाई जयसिंह ने ज्योतिष अध्ययन के लिए पांच वेधशालाएं बनाई थी। कौन कौन सी? दिल्ली, मथुरा, उज्जैन, जयपुर। तो चलिए दोस्तों एक बच गई आपकी बनारस। कौन सी है? बनारस। तो ये पांच वेधशालाएं आप बिल्कुल नोट कर सकते हैं, दिल्ली, मथुरा, उज्जैन, बनारस और जयपुर। पांच वेधशालाएं बनाएगी ज्योतिष अध्ययन के लिए किसके द्वारा? सवाई जयसिंह के द्वारा। सवाई जयसिंह का संबंध किससे है? जयपुर से। कछवाहा वंश का शासक है। तो यहाँ पे इस प्रश्न का राइट आंसर क्या हो जाएगा? कोलकाता। चलिए दोस्तों बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर।
अगला क्वेश्चन आपके सामने ये रहा, बहुत ही शानदार प्रश्न आपको यहाँ पे दिया गया है। किस किसान आंदोलन के तहत ऊपरमाल पंच बोर्ड की स्थापना की गई? किस किसान आंदोलन के तहत ऊपरमाल पंच बोर्ड की स्थापना की गई? ऑप्शन आपके सामने ये रहे, बेंगू किसान आंदोलन, अलवर किसान आंदोलन, बिजोलिया किसान आंदोलन और चौथा है आपका बूंदी किसान आंदोलन। तो इस प्रश्न का राइट आंसर क्या होगा दोस्तों? बिजोलिया किसान आंदोलन। और इस ऊपरमाल पंच बोर्ड की जो स्थापना है वो किसके द्वारा की गई? विजय सिंह पथिक के द्वारा। बहुत ही शानदार प्रश्न आपको यहाँ पे दिया गया है। इसके अलावा बिजोलिया कहाँ पड़ता है? भीलवाड़ा में। ये राजस्थान का सबसे लंबा चलने वाला आंदोलन था। कौन सा? बिजोलिया किसान आंदोलन। चलिए दोस्तों बढ़ते हैं आज के नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे ये रहा और क्वेश्चन में आपको क्या पूछा गया है, 1919 में वर्धा में राजस्थान सेवा संघ, किसकी स्थापना? राजस्थान सेवा संघ की स्थापना किसके द्वारा की गई? ऑप्शन आपके सामने है भोगीलाल पांड्या, मोतीलाल तेजावत, विजय सिंह पथिक, जय नारायण व्यास। तो इस प्रश्न का देखिए 1919 में वर्धा में राजस्थान सेवा संघ की स्थापना जो है वो किसके द्वारा की गई दोस्तों? विजय सिंह पथिक के द्वारा। बहुत ही शानदार प्रश्न यहाँ पे आपको पूछा गया है। चलिए दोस्तों बढ़ते हैं आज के नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन आपको दिया है, खनिजों से संबंधित प्रश्न यहाँ पे आपको पूछा गया है, निम्न में से किन खनिजों के उत्पादन में राजस्थान का एकाधिकार है? कौन से खनिज हैं जिसमें राजस्थान का एकाधिकार है, सर्वाधिक उत्पादित होते हैं? ऑप्शन एक में आपको दिया है वोलेस्टोनाइट, जास्पर और सीसा जस्ता। बी में आपको दिया है सीसा जस्ता, लोहा अयस्क और तांबा। सी में आपको दिया है रॉक फॉस्फेट, तांबा और अभ्रक, और डी में आपको दिया है कोई नहीं। तो इस प्रश्न का राइट आंसर क्या होगा दोस्तों? ऑप्शन नंबर एक, वोलेस्टोनाइट, जास्पर और सीसा जस्ता। वोलेस्टोनाइट सर्वाधिक कहाँ होता है राजस्थान में? सिरोही, वालदा। कहाँ होता है? सिरोही। सर्वाधिक कहाँ पे होता है दोस्तों? सिरोही, वालदा। <clears throat> इसके अलावा सीसा जस्ता कहाँ पे होता है? जावर खान उदयपुर। कहाँ पे होता है? जावर खान उदयपुर में सर्वाधिक सीसा जस्ता उत्पादन किया जाता है। इसके अलावा हम बात करें रॉक फॉस्फेट की, तो रॉक फॉस्फेट कहाँ पे होता है? झामर कोटड़ा उदयपुर। बात करें हम अभ्रक की, तो अभ्रक का सर्वाधिक उत्पादन राजस्थान में कहाँ पे होता है? भीलवाड़ा के अंदर। चलिए दोस्तों बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन आपके सामने ये रहा, अगले क्वेश्चन में आपको क्या पूछा गया है? अभ्यारण्य से संबंधित प्रश्न आपको यहाँ दिया गया है। निम्नलिखित में से कौन सा अभ्यारण्य करौली जिले में स्थित है? देखिए ऑप्शन आपके सामने है बंद बरेठा, कैला देवी, गजनेर और सोरसेन। तो यहाँ पे इस प्रश्न का राइट आंसर क्या होगा दोस्तों? देखिए बंद बरेठा कहाँ पे है? भरतपुर में। बंद बरेठा कहाँ पे है? भरतपुर, भरतपुर में है। इसके अलावा कैला देवी कहाँ पे है? करौली में। कैला देवी कहाँ पे है? करौली में। तो इस प्रश्न का राइट आंसर क्या हो जाएगा? कैला देवी। गजनेर अभ्यारण्य जो तीतरों के लिए प्रसिद्ध है कहाँ पे स्थित है? गजनेर बीकानेर। कहाँ पे स्थित है गजनेर अभ्यारण्य? बीकानेर में। और सोरसेन कहाँ पे है दोस्तों? बारह। कहाँ पे है? बारह में। तो यहाँ पे आप साथ साथ नोट कर सकते हैं, बंद बरेठा भरतपुर में, कैला देवी करौली में, गजनेर बीकानेर में, सोरसेन कहाँ पे है? बारह में। यहाँ पे कैला देवी माता भी है करौली के अंदर, जिस जिसके लांगुरिया गीत गाए जाते हैं। कौन से गीत गाए जाते हैं? लांगुरिया गीत किस देवी के प्रसिद्ध हैं? कैला देवी करौली के। चलिए दोस्तों बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन आपको दिया गया है, बहुत ही शानदार प्रश्न आपको यहाँ पे पूछा गया है। खालिस्तान सफारी पार्क जयपुर में एक विशाल और सुंदर सफारी पार्क है। आपको साफ साफ दिया है यहाँ पे कि ये पार्क कहाँ पे स्थित है? जयपुर में है। जो तेंदुओं को देखने के लिए क्या है? प्रसिद्ध है। किसके लिए प्रसिद्ध है ये? तेंदुओं के लिए प्रसिद्ध है। तो यहाँ पे ऑप्शन आपके सामने है दोस्तों, रणथंभौर। रणथंभौर कहाँ पे है? सवाई माधोपुर में। कहाँ पे है? सवाई माधोपुर में। तो ये नहीं होगा आपका ऑप्शन। दूसरा है आपका केवलादेव। केवलादेव कहाँ पे है? भरतपुर में। इसके अलावा तीसरा है माचिया सफारी, तो माचिया यहाँ पे नहीं होगा, माचिया कहाँ पे है? जोधपुर में। तो चौथा है आपका बचा हुआ ऑप्शन जो है आपका वो कौन सा है? झालना। कौन सा है दोस्तों? झालना। तो यहाँ पे इस प्रश्न का जो राइट आंसर होगा दोस्तों वो क्या हो जाएगा? झालना। झालना सफारी पार्क कहाँ पे स्थित है? जयपुर में स्थित है, जो किसके लिए प्रसिद्ध है? तेंदुओं के लिए प्रसिद्ध है, तेंदुओं को देखने के लिए लोकप्रिय है। चलिए दोस्तों बढ़ते हैं आज के नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन आपके सामने ये रहा क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन। देखिए दोस्तों क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन में क्या पूछा गया आपको, बहुत ही शानदार प्रश्न यहाँ पे आपको पूछा गया है। निम्नलिखित में से किस संस्कृति को बनास संस्कृति भी कहा जाता है? ऑप्शन एक में आपको दिया है रेड, कहाँ पे है दोस्तों? टोंक में। कहाँ पे है? टोंक में। दूसरा आपको दिया है बैराट संस्कृति जयपुर और आहड़ संस्कृति उदयपुर। तो यहाँ पे इस प्रश्न का राइट आंसर क्या होगा दोस्तों? आहड़ संस्कृति किस नदी के किनारे है? बनास नदी के किनारे। इसको क्या कहा जाता है? बनास संस्कृति भी कहा जाता है। तो चलिए दोस्तों बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। आज का नेक्स्ट क्वेश्चन जो है वो ये रहा आपकी स्क्रीन पे आपके सामने। क्वेश्चन क्या दिया गया आपको दोस्तों, निम्न में से किस जिले में राजस्थान का कुल वन आच्छादित क्षेत्र सबसे अधिक है? ज़्यादा वन कहाँ पे पाए जाते हैं? ऑप्शन आपके सामने है पाली, बारां, अजमेर, उदयपुर। तो इस प्रश्न का राइट आंसर क्या होगा दोस्तों? उदयपुर। राजस्थान के उदयपुर में राजस्थान का कुल वन आच्छादित क्षेत्र जो है वो सबसे अधिक स्थित है। चलिए दोस्तों बढ़ते हैं आज के नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन आपके सामने ये रहा दोस्तों, question number seventeen. Question number सत्रह में आपको क्या दिया है देखिए, एकी आंदोलन के नेता कौन थे? एकी आंदोलन का संबंध जो है वो किससे है या फिर एकी आंदोलन किसके द्वारा चलाया गया? देखिए भोमट क्षेत्र में चलाया गया था। कहाँ पे चलाया गया था? भोमट क्षेत्र में चलाया गया था, इसलिए इसको भोमट आंदोलन भी कहा जाता है। तो इस प्रश्न में आपको ऑप्शन दिए हैं दोस्तों, मोहनदास करमचंद गांधी आपका रोंग होगा यहाँ पे, जयनारायण व्यास यहाँ पे रोंग होगा, कुंभाराम आर्य यहाँ पे रोंग होगा। तो इस प्रश्न का राइट आंसर क्या होगा दोस्तों? मोतीलाल तेजावत। चलिए दोस्तों बढ़ते हैं आज के नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन आपको दिया गया है, अगला क्वेश्चन आपके सामने ये रहा। अगला क्वेश्चन आपको क्या पूछा है, निम्न में से नानजी और ठाकरे पटेल का संबंध किस आंदोलन से है? नानजी और ठाकरे पटेल पटेल का संबंध जो है वो किस आंदोलन से है? ऑप्शन आपके सामने है बूंदी किसान आंदोलन, बेंगू किसान आंदोलन, बिजोलिया किसान आंदोलन और शेखावाटी किसान आंदोलन। तो नानजी और ठाकरी पटेल का जो संबंध है दोस्तों वो किससे होगा? बिजोलिया किसान आंदोलन। क्या होगा इस प्रश्न का राइट आंसर क्या होगा दोस्तों? बिजोलिया किसान आंदोलन। चलिए दोस्तों बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन आपके सामने ये रहा, क्या कहा गया है आपको? कन्हैया लाल सेठिया, कन्हैया लाल सेठिया द्वारा रचित पुस्तक कौन सी नहीं है? तो ऑप्शन आपके सामने है पाथल पीथल, धरती धोरारी, मीझर और वेली किशन रुकमणी री। तो यहाँ पे देखिए दोस्तों, पाथल और पीथल, धरती धोरारी, मीझर और एक बुक और है यहाँ पे लीलटास, जो प्रसिद्ध बुक है इनकी लीलटास, ये किसके द्वारा रचित है? कन्हैया लाल सेठिया के द्वारा। तो आपका ऑप्शन नंबर फोर जो है वो यहाँ पे क्या होगा? बिल्कुल राइट होगा। वेली किशन रुकमणी री की रचना कन्हैया लाल सेठिया के द्वारा नहीं की गई, किसके द्वारा की गई? पृथ्वीराज राठौड़ के द्वारा। किसके द्वारा की गई? पृथ्वीराज राठौड़। बहुत ही शानदार प्रश्न यहाँ पे आपको पूछा गया था, किसके द्वारा की गई? पृथ्वीराज राठौड़ के द्वारा। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन आपको दिया गया है, आज का अंतिम क्वेश्चन आपके सामने आपकी स्क्रीन पे ये रहा। कोटा में विद्रोह का नेतृत्व किसने किया? अठारह की क्रांति के दौरान कोटा में जो विद्रोह हुआ उसका नेतृत्व किसके द्वारा किया गया? ऑप्शन आपके सामने है लाला जयदयाल, मेहराब खान, सी में आपको दिया है दोनों, डी में आपको दिया है नन ऑफ these, कोई नहीं। तो देखिए कोटा में जो अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के समय विद्रोह हुआ था उस समय वहाँ का पॉलिटिकल एजेंट कौन था? मेजर ब्रटन। कौन था? मेजर ब्रटन। कौन था दोस्तों? मेजर ब्रटन। तो यहाँ पे कोटा में विद्रोह का जो नेतृत्व है वो लाला जयदयाल और मेहराब खां दोनों के द्वारा किया गया था। तो इस प्रश्न का राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर सी, दोनों। यहाँ पे मेजर बटन का सर काट करके कोटा के किले में लटका दिया गया था अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के समय। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही, कल मिलते हैं कुछ और नए क्वेश्चंस के साथ, कुछ और नए इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस के साथ। तब तक के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।